तो एक बार फिर स्वागत है मस्टर क्लास इस प्लेटफार्म ते जिमें कि अपन पता है इंटर्व्यू ना सबंदत मौस्ट रेलिमेंट कोश्चन्स असी कर रहे हैं एक स्वाल दा जवाब मैं जुरूर देदा इस तो अगे दो विडियो साधियां ड्रेस कोड थे कि मैं एक बोर्ड दे समने तुसी बैठ होगे ते त्यादी बोर्ड दे समने एंट्री तो लेके सब कुछ सो जड़े एक्सपर्ट्स नियों बिल्कु ले देते अपनी राय रखनगे उस तो बाद इंडिवीजूल मौक ग्रिलिंग भी अपनी शुरू हा ते ता नो जड़ मौक ग्रिलिंग ली ओन उस तो बाद फिर जदो पैनल बनूंगा पैनल भी बहुत वदिया एक्सपर्ट्स दा त्यार किता जा रहे है ते मीज ता डिकुल एक बहुत वदिया एक्सपीरियंस रहूगा ता ड़ा साड़े नल जी में ता पेपर च रहा है तो जादिया गलना नहीं कर दे अगले सवाल चाहिए जड़े अपने इंटर्व्यू वास्ते बहुत जरूरी ने कि में अडिकुल एक बड़ा इंपॉर्टन्ट कोश्चन आ गया कि बिल्कुल क्रेंट इश्यू जनाल मेल खांदा है क्योंकि वैसे था बड़े सवाल हजे बहुत सिच्वेशन बेस्ट कोश्चन आने हैं कि SDO थे SDM दे वेच की फर्क हो सकता है क्योंकि पंजाब दे वेचे सवाल इस करके relevant नहीं हैगा क्योंकि SDO पंजाब च ज़्यादा तर भिजली बोर्ड तो लेके PWDU तो लेके होर मैक मैच होंदा है प्रशाचनिक से वामांच SDO कोई बहुत पुचिया भी जा सकता है उस तो बाद नमें बने जड़े लॉज ने ठीक है जड़े अपने इंडियन पीनल कोड दा सीर पीसी सीपीसी दा नमा वर्जन आया है उन्हों लेके सवाल भी हो सकते है बट एक लाइन दे विच सारे सवाल लोने है मैं ए वर्ड क्यों बोले क्यो इंडिशन दा आर्टीकल दोस्तों दोस्तों एक में लगदा आर्टीकल से चक्रच नाहीं पामाते सा ज्यादा सही रहूगा के राष्टरपती कोड एक बेल पे जया गया गवर्नर दवारा क्योंकि उन्हों लगदा सी कि उदे प्रिवीव चो बारा तो नहीं गवर्नर ने यह अपने आप चेक सिचुएशन बेस्ट सवाल पॉलसी मेकिंग दा सवाल कि जे तुसी उत्ते होगो जे तुसी परकासिंग कमेटी तुसी मेंटली प्रपेवर हो जो कि तिनना नू लेके मैं सरकमस्टांसीज ते इस पोश्चन्स करियेट तुसी कहों कि एच्छांसल लेट चर जो जड़ी वदान पाली का इस्टेट दी वदान सबाई विन दुबारा देखे एक बार उन्हें ए मसला सेंटर स्टेट टसल दाए कंदे जी एम सावदी स्टेटमेंट उस तो बादा खबार चो कोट के ती है किंजाब दे मुखमंत्री पगवंत निंग मानने कि चांसलर शुडबी एलेक्टेड सी एम नौट सेलेक्टेड एदा की मतलबा की चांसलर नो चुने होए नमाइंदियां विच्छों होना चाहिए ना की नामजद किता होना चाहिए जेडी एदी पंजाबी स्थीक-थीक समझ इस्च मन दिया होन गाले या कि जे तुसी एस सवाल ते खड़ा करता लिया के जिमनों लगदा जेता डिको लेदा हिस्टोरीकल बैग्राउंडी ना होया तुसी एस सवाल दा की जवाब दा होगे ठीक है देखो असल दे विच्छ जदों साथा सभीदान बने आते सभीदान तो बाद वदान बने बहुत सारी यां स्टे ता हर युनिवस्टी किसे ना किसे एक्ट नाल पास होई है चायो स्टेट युनिवस्टी है चायो सेंट्रल युनिवस्टी है पोशिश की किती गई कि जड़ी दा सेंट्रल युनिवस्टी है उन्ना दे चांसलर प्रेजडेंड जा वाइस प्रेजडेंड सरके जाना क्यो यहां उपर आश्क्रपती जड़ियां Central Universities ने जी में पी यू पंजाब उनिवस्टी चंडीगाड़ो थो दे चांसलर देश दे उपर आश्क्रपती ने ठीक है कहाणी है यह कि State Universities दे चांसलर गवर्नर्स नो क्यों रख्या गया क्योंकि मन्नेया जांदा सी के आसी इन्ना युणिवस्टियां नफे खाल देना और देना फैसे देखो राजनेटी अड़े ना बन देन कि मतलब कि कि स्टूडेंट पॉलिटिक्स नी डाए्ट प्लिटों पॉलिदे आँ और नी जव लर्बना अधिन्या अफिरे एक ना जेडी इना दा एडिमिस्ट्रेशन आ जो बिल्कुल सुप्रीम बॉडी ओफ दी युनिवर्स्टीज ने हना जेडिया साथे विश्व द्याले ने ओना दी जडी सब तों फाइस्ट अथार्टी या ओ नॉन प्लिटिकल रहोगी ए मनने गया एस चीजनों अज्यूम करके चांसलर दा ओदा जड़ाए वो स्टेट स्टेट युनिवर्स्टीज दा चांसलर दा ओदा जड़ा इस गुवर्नर सहिबानों दे देता गया ते गाले भी ठीक सी वक्त बदल दा गया जानु श्याद पता है कि उस तो बाद जदो इस द सरकारा सेंटर दी सरकारतों अटब लाग पी अधिक सोब कॉल्ड डवल इंजन होन सिंगल इंजन होन लाग पिए को डवल इंजन समझ दिऊना कि सेंटर दे स्टेट दी सेम सरकार जस्के इम इड़ा जी आड़ी जयां गठ जोड दे वेच राध्यों वोग पिया ओधे ना स्पार्क के जड़ी नमी सरकार हो दी सी, ओ दुझी स्टेट दी सेरकार अनुपंग कर दी सी, गवर्नर तू प्रेजडेंट रूल दी रिकमेंडेशन ले लें दी सी, तक गवर्नर दी पोस्ट वक्त दे नाल-नाल पलिटिकलाइस वं दी गई, यह मैं स्टोरी सना रहा था कि तुसी अपने आंसर नू फ्रेम भी कर सको ना मैं ता नू रटे रटाई आंसर थोड़ा दसूंगा ते मिनू लग ता रटे रटाई आंसर जो ते आनू सवाद भी कोई नी ओना वक्त दे नाल के गवर्णर दी पोस्ट जड़िया प्लिटिकलाइज हुन दी गई 21 सदी तक 24 फिर उसतो बाद एहोजा दोर आया वेच जे जदो 24 तो बाद किते ना किते सेंटर सरकार ते अपनी आइडालोजी नू परमोट करन दे अरोब स्टेट गवर्मेंट्स द्वारा लाए गए जिमें तेरला दा इश्यू देखन दो मिला तामिलना डू दा इश्यू देखन दो मिला सिद्धी सिद्धी गवर्णर ते स्टेट गवर्मेंट देवेच तलकी देखन दो मिली फिर उसतो बाद तलकी होन पंजाब गवर्मेंट दे ते सेंटर देवेच देखन दो मिल रही कि इस्टों तक मैं चानू ले आया होना हा गया उस्वाल कि तुसी यह बेले कॉंट्रोवर्स सीच रहा है तुसी जान देओ चांसलर दा और दा स्टेट दे विच गवर्नर को रहा है हमेशा सारी स्टेट ना चाहिए ही रूल ने ठीका एक मौडल एक्ट सेंटर ने बना था स जो अपने यह युनिवस्टियां इस्टैबलिश किती है तो तो यह स्टेट विदा सबाने एक्ट एमी पार्त करवाए कि उथे गवर्नरी उथों दा मुखी होगा चांसलर होगा यो अपने वाइस चांसलर अगयरा दिया पॉइंटमेंट एक यूनियन काबिनेट दे पे गवर्नर दी पोस्ट जड़िया नॉन प्लिटिकल रही है उदो तक इस चीस कोई अतराज भी नहीं होना चाहिदा सी के यूनिवस्टियां दा एडिमिस्ट्रेशन जा सुप्रीम अथॉर्टी जड़ियोना दी सैनेट कहलो जा टॉप मैनेजमेंट हो दिज किसे तरीके दी प्लिटिकल इंटरफेरेंस होवे शायद जैस मंचा ना ले इस एक्ट नो बनाया गया सी का या सारिया स्टेट्स ने कंसेंट देती सी कि आप अपने स्टेट यूनिवस्टीज दे एक्ट एमें पास करांगे वो दो ता कि सब कुछ बहुत सई सी का बट जी में इन नियर प लास्ट बहुत बहुत बरी गवर्नर दी पोस्ट जी लिए आ उस जारि प्लिटिकलाइज हो गी या कई वरी स्टेट एक रहज दे बट फिस्ट नो लेके जो इशूे sorry क्रेयर होए या непonder स्टेट इन बढ़्राडेंफिकां मेरं ने चायो पंचिक अंड दो चायो administrative reform commission है चायो सरकारिय commission है एक बहुत stress जिता गया एक गवर्णर जेड़ा है उस state government नो जा state दे मुख मंतरी नो confidence लेके जे चुने आ जावे ऑल्दो एक बिल्कुल सही है कि उस्टेट दा नहीं होना चाहिए दा स्टेट दी politics जो ना होए था बहुत चंगी गला तो convention आ जिता कभी मन्नी जानती है किसे सरकार ने उन्हों बहुत कटी जे किते जुम्यवारी दे देती जान दिया एक extreme east एक extreme west तो सानु यह में समझाओ दिया कि 21st century दे विच भी गवर्नर दी पोस्ट होने एक बहुत जादी political पोस्ट है जे गवर्नर दी पोस्ट भी political हो चुकी है इस cmv parliamentary system चो चुनकी आया होया है जे दुमी पोस्ट हो प्लिटिकल ने ता मेरी समझे केंदी है के फिर सान नू चांसलर एक चुने होई बंदे नू बना ओन दा मौकाद दे देना चाहिए एट लिस्ट उन्हा दी हाईयर एजूकेशन जैसे की किता ते जे स्पोस करो किसे भी कारण कोई विगन पहनदा है उन्हा दा सुच्चया होया बंदा वाइस चांसलर नहीं हो पहुंदा जा उन्हा दिया पॉलसी गवर्नर दी गवर्नर एज चांसलर ते किसे decision करके impact हो रही है मिन्नू लगदा है कि उन्हा कोड़ एक बहाना बन जूगा एक चुनी होई सरकार कोड़ कि असी बहुत अच्छे लेवल ते हाईयर एजूकेशन लूपर मोट करना चौन दे सी पर वाइस चांसलर ते होर उपर ला अमला चौन जा सड़ी से ना होना सड़े वास्ते गवर्मेंट जां लेफ्टिनेंट गवर्नर वर्सीज यूटी गवर्मेंट ऑफ डेली दा केस गया है तो सप्रीम कोट भी वार वार केसा चेक है चुकी है कि चुनी होई सरकार जडिया ओधे हाथ अथा अथार्टी दे देनी चाही दिया क्योंकि बहुत हद तक अकाउंट जादा है कि जे दो में पोस्टां प्लिटिकल होई चुकी है एक पोस्ट औरेडी प्लिटिकल पोस्टा एक प्लिटिकलाइज हो चुकी है तब फिर जे मिनों दो माच चुड़ना पवेता मैं टीम नूँ ऐज चांसलर देखना ज्यादा ठीक समझूँगा क्योंकि ओ एक ज खुबसूर्त आंसर त्यार करता से सीएम साब दी गल हूं तोसी जैज भी ठराता है कि चांसलर शुड़ भी एलेक्टेड सीएम नौट सेलेक्टेड तो उमीद करता है कि इस वाल दा जवाब ता था नों समझा गया होगा एक तो बिना जड़े सब गवर्नर पुरोहित ने दिन बेल रिजर्व रखे सी एक दा जवाब मैं देता एक सिक गुर्दवारा अमेंडमेंट बिल दो ही आरती एक पंजाब पुलिस अमेंडमेंट बिल दो ही आरती इन्हें दो माते वी मैं अड़ सरकम सिचुएशन बेस्ट कोश्चन त्यार करूंगा विकाउस एवी रिकमेंडेशन केडियां सी एडियां देचे डिसकस कितिया जानियां चाहिए तो सारे एंगल पे इस एक गुर्दवारा अमेंडमेंट बिल दो जारती की एदेच पारली वापस क्यों आया की आउना चाहिए दा सी एथीकली जां कहलो की लीगल ग्राउंड ते एस बिल देखो तत्यानुना पैनल लगे बैठके शर्मसार ना होना पवे त्यानुन पता होवे कि हाँ एचीज है गी है लोग जी इंदे वातावरं ते बुरे परभाव करके बहुत सारीयां राज्या ने एक प्रपोजल रिजेक्ट करता सी ठीक पर पंजाब सरकार ने रिक्वेस जोरा शोरा ते चल रहा है पर इत्थो निकल नमारे गंदले पाणी ने उत्थों दी तरती पाणी ते फसला दा बहुत नकसान किता है ते नालनाल जनवर ते लोग कांदी भी सेथ ते बहुत बुरासर पे आए ते लगातार एस प्लांट नो बंद करन दी गाल चल रही है बहुत सारे लोग जड़े है वो एस एजिटेशन चे पार्टी स्पेट कर रहे है एक उन्न कनून वस्था दी सिथी भी बन गया है पुल इस एक्शन दी भी लूड महसूस हो रही है ठीक है बहुत सारे इस तरीके दे जन तक वद्रोत वाद भी वरोत तो बाद भी आवसरकार जड़ा है उन्ना ने एस एक्ट्री नू बंध करन दा ओर्डर देता पर इत्तों दी जड़ी बंध करन दी ओर्डर तो बाद बहुत लोग इत्तों बेरजगार हो रहे है जड़े इस फेक्ट्री चे सिद्धे अलाइड सेक्टर्स दे विच असा है एक तन दिया आशर पाया जड़े इना द्वारा बनाए जारे केमीकल से मिंदरबर अंडस्ट्री सी गया नेडे दिया ठीका तो हुने सारी टुटैल टी चेक सीनियर आफिसर होन दे ना ते मंजाब दे डपार्टमेंट ऑफ इन्वायरमेंट दे विच इन्वायरमेंट सेक्टरी होन दे ना ते तुसी एस मसले नुक्के में अड्रेस करना चाहोगे तो हुन उमीद करना के गल बड़ी इंपोर्टेंट है ठीक न हुन एदे चे बहुत सारे जदो एहोजी सरकम्स्टांसी सिचुएशन्स थोटे सामने लिया के राखतियां जुमें हुन मालो बहुत सारी सिचुएशन-based questions बड़े खतरनाक होंदे है मैं अगे एक सिचुएशन लेके आऊंगा ओस सिचुएशन में डिसकस करूंगा और मैं सेनेरियो बना था किसे एस्पीरेंट को बैठे-बैठे मेरे दमाग चे गालाई कि तुसी एक स्कूल दे प्रिंसीपल होता है डे स्कूल जड़ा है यो बिल्कुल पेंट दे वे इच्चा ते जित्वों दिए अबाद्धी भी बहुत जादी है ते ओ जिस लड़के ने रेप किता है ओ कैलो की जिस लड़की दा रेप होया है ओ सो कॉल्ड अपर कास्ट नाल सबन्द था ते रेलेटिबली कास्ट डिफ्रेंस भी जा जित्कों दे तुसी प्रिंसीप अलो पूरे दा पूरा पिंड जित्थे की कहलो की लोग हथियारा समेत तंबया समेत स्कूल नू सारे पास्यों के री बैठे है ते मींज लड़की जडिया ओ मतलब की ओधी हालत बहुत खराब है ठीक है ते मतलब बींग स्कूल हैड कि पल होन दे ना ते तुसी केड़े की स्टैप चकोगे ते किस करना जीच तुसी स्टैप चकोगे मीन्स थोड़े समने के डी देखो एक बड़ी सिंपल जी गाला इजड़ा बोर आ ना जड़ा थोड़ा बोर बनूंगा उधाना सबसू में काम की हुंदा उनू विचलित क मरदा है वो देखने के मतलब उत्यान वार वार इस ती जे नल की जे एस सिचुएशन चे फादर तुसी हुंदे तो विचलित करन दी कोशिश करने के भी कुज ज़त विचलित हो गे थोड़े मॉरालिटी जा थोड़े इमोशन जड़े है तो थोड़े प्रफेश्चनल एक्टिक्स ते डॉमिनेट कर गे समझलो ओधनी तो यंद्रों अफसर वाला करदार गया थोड़े अंदरों सिवल सर्वेंट वाला करदार गया ओ एक व जो बड़े अच्छे नंबर देके उन्हों पास करने के इस तरीके दी सिचुएशन जड़ी या वो एक फूल हैड दे सामने नेच्टरल दी गाला रखी जा सकती है ते मतलब यह में दिया बहुत सारी है सिचुएशन बेस्ट कोस्टन्स जड़े या ओ थोड़े सामने आ सकते है खेर इधे जड़ा मसला है होना एक सब तो इंपॉर्टेंट का लगी सिचुएशन बेस्ट कोस्टन्स नों सोचन दी कोई ट्रिक है गी है वैसे पैनने लगे केड़े ट्रेके चलने या बंदा अपने अपने सामने हो नहीं बहुत है पर हाँ कुछ चीजां है गिया है ज जड़े फॉलो किते जा सकते हैं सब्सक्राइब किन दमाग कर दमाग करें उन्वायरमेंट इंवायरमेन्ट है जा अपने दमाग सोचो इस सब्तो ब्राइब ग्राउड लेवल ते हुवे ना होवे वखरी का लाः पर प्राक्टिकल जुरूर लगना चाहिदा ये पैनल नूँ जा बोड नूँ जा चागे या क्यों वाक्य एक practical जा हल हैगा है में नू लगता कोई चक्रा जब अंदी लोड़ी नी मसला ही हल हो गया सब तो पहली गला इना चो priority basis थे environment पहला जड़ा हल हो जाना चाहिए थे environment हल के में हूगा उन्हों देते गला कर लेने हैं तब तो पहली गला की सर बींग senior officer जा बींग एक्जाम इनवार्मेंट सेक्टरी मैं एस चीज दी कोशिश करूंगा मतलब इस तरीके नल मैं इस चीज नो कोशिश कर दा कि पहला थे देखां कि जेड़े उथे environmental problem आई है जेड़े environmental issues raised होए है उदा main car न की है जे मैं इस तरीके दी example पहला भी एक वरी पंजाब चो होई है कि पंजाब चिक factory जड़ी सी liquor factory उथे ना रेटेडे सीगा कि जदो investigation किती गई जाँ प्रॉपर जांच किती गई था पता लग गया कि जेड़ा contaminated water सीगा chemical contaminated water उन्हों सिद्धा bore wells दे थे थूँ बिलकुल water table तक अलडे पानी तक पचाया जा रहे है थी पानी दे contamination दे चांस बहुत जादे सी थे water table तो पूरा नेडे दे बहुत जादे hectares तक ओबियस जी गाला दूर-दूर किलो स्केर किलो मिटर्स तक फैल गया ते बहुत दूर तक पानी नूग कंटैमिनेट किता ओस ड्रेक्ट बोर वेल्स दे थूँ कैमिकल नाल पर हुए पानी ने जदो ले गया पहला था एक कोशिश किती जाओगी कि कि उत्थे जड़ा जिस तरीके नाल यह फ्यक्तिर जो जो प्लूचं होना चाहिए है ठीक है तो जिनियां भी रेल कंसर्ण अथॉर्टीज ने प्लूशन कंट्रोल बोड आ जहां जिनियां भी लिबाटरीज ने बहुत पहल देदा आरते कंटैमिनेशन नो चेक किता जाओगा पहला पॉइंट होगा कि कोशिश किती जावे कि ओस कंटैमिनेशन नो रोके आ जावे ठीक है जे जेडियों केमिकल्स उदेच यूज हो रहे है उन्हां नों नूट्रलाइज के में किता जा सकता है ये दिच मैं सब तो इंपॉर्टन ग आ था डोलन वादगै आ है तर डे किऊटिनेट ली युन्हा दे लीडर्स भी ंगे उन्हां भी नाल लेया जाओगा लोकलव आ्थॉर्टीस नो नाल लेया जाओगा ता उन्ना नो विश्वास्ट लेके एक कंटैमिनेशन नो बंद किता जाओगा सब तो पहला ता एक कोशिश किती जाओगी कि उस फैक्टरी नो चालदा रख्या जाओए ते जो बंदा उन्नो दुबारा चलौन दी कोशिश किती जाओए बिकाज बहुत सारे लोग ओदे थे एंप्लॉयमेंट करके निर्बर ने सब तो पहल देदा आरते ता कोशिश ये किती जाओगी फिर उस तो बाद दुज्जा पॉइंट ये स्पोज करो किसे भी तरीके नाल इसे भी तरीके नाल सान नो ये लग गया कि ये हल नहीं लब पा रहा है को सिलूशन नहीं मिल पा रहा है फिर एदे कलोजर वाल नो सोचे आ जाओगा एंड ये चीज बहुत जुरूरी है कि जे ओ फैक्टरी नो बंद किता जा रहा है जा बंद किती फैसले फैक्टरी नो बंद किते रहन दा ही फैसला जारी रखन दी गाल हो रही है जो अल्रेडी फैक्टरी पहला बंद कर देती गही है टम आरजी तो रहते है नपरेरी तो रहते ते साधी रपोर्ट ते उन्हें बंदी रहना है फिर सबतों पहला नाल concerned authorities नो लेके केडिया concerned authorities दिस्टिक employment officers नो विश्वास्ट लेके जाँ उनना officers नो contact करके उनना concerned authorities नो नाल लेके दिस्टिक industry centre DIC नो नाल लेके ते होर employment generations NGOs नो नाल लेके सबतों पहला पहल देदार ते उनना लोग का दी employment दा परबंद किता जाओगा because ए ओ unemployed लोग नीगे जेड़े आज नौकरी दी मंग कर रहे है औरेड़ी पिछले 10 साल तो employed सी इनना थे बहुत सारे जड़े करादे खर्चे या उस तरी के नाल fix हो चुके या इनना वास्ते नौकरी लेना एक unemployed बन देते हो नौकरी लेना तो totally different है इस करके सबतों पहली कोश किता जा सकता है जिवें असी अक्सर देख देख देया कि साड़े स्कूल ना बहुत सारा जड़ा नौन अकैडमिक स्टाफ हा उदी शौटेज है इससे करके टीचर्स नौन भी बहुत ज़्यादा कम जड़ाए ओ अकैडमिक करना पहनता है जिड़ा भी semi-skilled स्टाफ हा उन अधारे ने जड़े सारे पंजाब चने डैफिनेटली जेस भी इलाखे दिये सिचुएशन होगी उत्थे भी होनगे उत्थे उन्हान अड़ेस्ट किता जा सकता है उन्हान अपने काम दे मताबक unskilled होगे, semi-skilled होगे, skilled होगे उन्हान दी कहलो की employment नूँ पहल दे अधारत दे देखे, फिर इस फेक्टरी नूँ शट करन दी, permanent शट करन दे, orders जे रिकमेंडेशन जेडिया, वो कर दिती जाओगी, प्लस, 10 साल पहला इन्नू के में permission मिल गी, without social impact assessment and environment impact assessment, ए बड़े वटे शब्द, जे तुसी अपने पैनल लगे, बोड गे, शब्द रखते, तो उन देने environment दे नामते कली, ecology, environment नी पड़ी, इननू practicality पताए कि environment impact assessment, फिर इस चीज दी proper जाच करके, ओधी report भी सरकार नू सब्मिट किती जाओगी, it means, 10 साल पहला एड़ा वड़ा lag के में हो गया, केड़े loopholes नू यूज किता, ए भी मेरी responsibility या कि सरकार नू proper report बना के ओधी दि जावे, it means, तुसी नाल दी नाल, जेड़े लोग बेरजगार होए या, उनना दा सोचे या, environment दा सोचे या, ठीका health issues नो तुसी सोचे या, ए सारा विस्तृत जानकारी जे तुसी उनना दासती, अगला बंदा ए नहीं देख दा, कि देखो किड़ियां hypothetical गला कर रहा, अगल बंदा सोच दा, कि एक अफसर मौके ते किनात सोच सकता है, जेड़ा बूर देदे, प्रेशर रगगे, अजेड़ना सोच सकता, at least, एधी गल, implement होनी या, कि नहीं होनी, वो ता डपेंड करदा कि सरकार दी, willpower ते, resources किन नहीं है, पर at least, एस बंदे कोलता है कि चंगा वीज लोग कांदी, employment, help, environment, इनने issues नो अपनी सलादे विच समेट सके, concerned, authorities, seniors, सारे सिस्टम नो विश्वास्च लेके, ठीका, जेड़े उथे stakeholders हा, हार एक stakeholder नो तुसी कोश-कोश देता, समझ लो, कि थोड़ा हो आंसर, perfectness दे नेड़े हो गया, तो एग अलकली एस situation चीनी, समने रखी है, जिस लड़के ने रेप किता हो दी, age 15 years है, एवी तुसी उस case ची जोड़ लियो, क्योंकि तुसी कहा दो कि 17 साल दा होगा, होते ते जोवे नाई, लेक्त लागदा हो भी नहीं लवान देना, मतलब ते आनू, खतरनाक तो खतरनाक situation चीन चीन, ते आनू student ही जड़े पिशली बार interview देके गए सी, उनना ने भी पुच्छे आ सी, इस तरीके दे जिनने मेरे तजर्बे होनगे कि आज situation based question exactly PPSC ने 2020 पुच्छे आए, किसे उन्हों दो 2019 पुच्छे आए, ठीका, ओ भी मैं दसी जाओंगा, ते उनना दे parallel हो, केड़े खतरनाक questions अपने professional ethics दे अंदर रहे के, प्लस अपने seniors नो confidential है के concerned authorities दे नाल चल के, उनना नो coordinate करके, याद रखे हो, seniors नो मिस्वास्च लेना, concerned authorities दे नाल coordinate करना, ते तीजी गाल, सारे stakeholders नो सही तरीके नाल, predict कर लेना, चिन हित कर लेना, अब ते न निगलना जड़े बंदे नो आगी ह अगला स्वाल बड़ा, इंटरस्टिंगा, पंजाब दे पानिया नो लेके वी तया दे तो स्वाल, definitely बुच्छा जाओगा, water deflation in Punjab, पर मैं obvious जी गाला ही थे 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 बहुत कुछ लिखे आए, यह ता लिखना जुरूरी सी गा, because दे चुना मैं कई बंदे नो आंकडे नेक्स्ट वीडियो चाहिए बारे जुरूर डिस्कस करांगे, बात तो बात तुसी साधे नाल जुड़ो, साधे एस नमबर ते कॉन्टेक्ट करो तुसी 80544 00797, सो एस नमबर ते कॉन्टेक्ट करके तुसी साधे नाल जुड़ सकते हो, register बारे PCS बारे हो, और किसे भी च अस भी दे ग्रूप B लेवल दे पेपर होनता, definitely तुसी तोहड़े बच्चे थोड़े साथी, कोई भी थोड़े रिष्टेदार त्यारी करना चाहूं दियो, तो Master Classes पटे आला नाल जुड़ सकते हो, तुसी, thank you